Good morning everyone. मुझे बताइए क्या आप लोग देख पा रहे हैं? Is it visible to you people और not? Let me know that. हाँ जी, मौसम ज्यादा खराब है बिल्कुल। राखी, क्या अभी देख पा रहे हैं सब बच्चे? Am I, uh, audible and visible to you people? जहां तक मुझे लग रहा है अब ठीक है, ठीक है बच्चों, दीप्ति ऑल राइट। तो बच्चों सबसे पहले शुरू करते हैं अपने वर्क को, सेशन 52 डेली vocabulary. और यहां पे सबसे पहला हम वर्ड देखते हैं this one बच्चों, कोटेशन। सबसे पहले हमारी कोटेशन आज की होगी, कोटेशन ऑफ द डे। देखो कोटेशन में बच्चों क्या बनाया है, difficult, uh, difficulties in your life don't come to destroy you but to help you realise your hidden potential. मतलब कहने का यह है कि कई बार हम डर जाते हैं डिफिकल्टीज से, लेकिन डिफिकल्टीज बेसिकली किसके लिए हैं, हमें हमारे हिडन पोटेंशियल को बताने के लिए, राइट बच्चों। तो इस पे आपको वर्क करना है जी। पिंकी, जूली, राखी, रीना, दीप्ति, गुड मॉर्निंग बच्चों, गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो चलिए बच्चों इसी के साथ में शुरुआत करते हैं। आज का हमारा सबसे पहला वर्ड यहाँ पे है इन्फर। हमें इन्फर का मीनिंग समझना है। तो सबसे पहले आते हैं इस क्वेश्चन पे। देखो बच्चों सब लोग क्वेश्चन को देखेंगे। इन्फर का मीन्स कंक्लूड होता है, डिबेट होता है, या बच्चों कैलकुलेट होता है, या सजेस्ट होता है। क्या आप बताएंगे? आपको सीधे सीधे यहां पे सीधा मीनिंग देखना है, सिनोनिम को देखना है बच्चों, और कुछ नहीं। You need to work on synonym. तो बताइए क्या आंसर बनाएंगे इसमें से? इन्फर अगर हम देखें तो बच्चों इसका मीन्स क्या बनेगा? जी रूबी गुड मॉर्निंग। सब बच्चे आंसर करें, जो भी क्वेश्चन, जो भी आंसर आपके मन में आता है आप आंसर करें। ए आंसर आपने बनाया, ओके, कंक्लूड, ठीक है राखी। बाकी बच्चे बताएं, बिल्कुल सही है बच्चों। इन्फर का मीन्स होता है कि किसी के मीनिंग को कंक्लूड करना, तो इन्फर का मीन्स है कंक्लूड, वहां से मीनिंग को निकालना। तो आंसर आपका ए बन जाएगा। बिल्कुल सही है पिंकी, रूबी, रीना, दीप्ति, बिल्कुल सही है। प्रदीप वेरी गुड, अंजू। अब देखो बच्चों सेकंड नंबर पे आ गए एक्सप्लिसिट। देखो दो कंडीशन बनती हैं, एक होती है इंप्लिसिट। अगर बच्चों हम इंप्लिसिट की बात करें तो इसका मीन्स होता है <coughs> मतलब ऐसा जो क्लियर ना हो, नॉट क्लियर, नॉट क्लियर। लेकिन जब आप एक्सप्लिसिट कहते हैं, एक्सप्लिसिट, तो इसका मीन्स होता है क्लियर से, जो बिल्कुल हमें साफ-साफ क्लियर दिखाई दे। तो अगर हम कहें एक्सप्लिसिट तो क्या बनेगा बच्चों? मार्क्ड, इमीडिएट, प्लेन, प्लेनली स्टेटेड या revealing the secret. Exactly it is plainly stated, तो आंसर आपका बी बनेगा, बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं। यहाँ पे लिखा है बच्चों रिप्रेस, तो रिप्रेस का मीन्स क्या जाएगा? एक्सप्रेस करने से, कर्ब करने से, इंप्रेस करने से, या बच्चों कंफ्यूज करने से। सी आंसर कर्ब, एग्जैक्टली इसका मीन्स होता है बच्चों रोकना, तो सी आंसर जाएगा, कर्ब होता है रिप्रेस का मीन्स। अगला देखेंगे विंडिकेट, विंडिक्टिव। बच्चों विंडिक्टिव बताओ किसको कहते हैं? विंडिक्टिव का बेसिकली मीन्स होता है exactly revengeful, it is revengeful. बहुत अच्छे बच्चों, सी बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव को देखेंगे, मोमेंटस। मोमेंटस ऐसा लगता है देखने में मोमेंटस जैसे मोमेंट की, एक मोमेंट की, लेकिन उसको कहते हैं बच्चों मोमेंट्री। लेकिन मोमेंटस का मीन्स क्या होता है? नोटोरियस, ऑफिशियल या इनॉर्मस। बी मोमेंट्री, ओके। देखो मैंने बताया मोमेंट, मोमेंट एक मोमेंट के लिए जो चीज हो मोमेंट्री कहलाती है, लेकिन मोमेंटस जब आप जोड़ते हैं तो इसका मीन्स बच्चों किससे बनता है? इनॉर्मस से, बहुत बड़ी संख्या में, बहुत बड़ी संख्या में, इनॉर्मस। अगला वर्ड देखेंगे नंबर सिक्स। नंबर सिक्स देखो क्या कहता है, इनस्पीड। आपको याद है इन स्पीड में अगर कुछ करते हैं तो कैसा हो जाता है वो? हाँ जी बिल्कुल सही है बच्चों, ये डल हो जाता है, डल। तो इनस्पीड का सिनोनिम बनेगा डल से, एग्जैक्टली। अगला देखो बच्चों, she taught that running into, तो रन इनटू का मीन्स आपको यहाँ पे निकालना है। किसका मीन्स निकालना है बच्चों? रन इनटू। रन इनटू का मीन्स क्या होता है और इस सेंटेंस में क्या है? She thought that running into her old friend was a stroke of fate. Exactly बच्चों, मीट बाय चांस, बिल्कुल ठीक है अंजू। तो सेवन का हमारा क्या बनेगा? ए बनेगा, मीटिंग बाय चांस। अब बच्चों करिश्मेटिक की अगर हम बात करें तो क्या आएगा? Charismatic leader, he was a charismatic leader. कैसे बनाएँगे आप इसको? हाँ जी ये भी सही है। एट का आंसर ए जाएगा बच्चों, एक्सेप्शनली फैसिनेटिंग, एक्सेप्शनली फैसिनेटिंग, तो आंसर हमारा ए बन जाएगा। करेक्ट एवरीवन?
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं, 9 नंबर, इंडिफेटिगेबल। इंडिफेटिगेबल बच्चों अगर मैं कहूँ आपसे डिफेटिगेबल, डिफेटिगेबल तो इसका मीन्स क्या होता है? ऐसा जो थक जाए, लेकिन इन लगा दिया तो उल्टा हो गया, ना थकने वाला, इसका मीन्स क्या बनेगा? टायरलेस, है ना। कैसा पर्सन होगा? टायरलेस, बिल्कुल ठीक है, बी आंसर। अब बच्चों कोमोफ्लैग को बताएँगे, कैमोफ्लैग का मीन्स क्या होता है? डिस्गाइज करना, डेमोन्स्ट्रेट करना, कवर करना या बच्चों फैब्रिक करना। तो बिल्कुल सही बात है बच्चों, आप इसे क्या बनाएँगे? डेमोन्स्ट-, सॉरी, डेमोन्स्ट्रेटिंग डिस्गाइज। कैमोफ्लेज का मीन्स होता है डिस्गाइज करना, वेश बदलना, है ना, अपनी पहचान को छिपाना, यही कैमोफ्लेज होता है। तो कैमोफ्लेज का मीन्स है ए, डिस्गाइज होने से। अगला देखो बच्चों वर्ड डाई हार्ड, बताओ डाई हार्ड का मीन्स क्या होता है? What do we mean by die hard? Unwilling to change, egoist, ready to change या एरोगेंट? ए, राखी बिल्कुल ठीक है, ये ए बनेगा बच्चों, unwilling to change, unwilling to change. कहते हैं ना ये die hard, die hard supporter है, इसका मीन्स है अनविलिंग टू चेंज सपोर्टर है, ये चेंज ही नहीं होना चाहता। स्टैंड बाई, बताइए क्या मीन्स बनेगा बच्चों? स्टैंड बाई, सपोर्ट या फिर स्टैंड अप या फिर पोस्टपोन या बच्चों रेसिस्ट करना। बारह का ए बिल्कुल सही है बच्चों। जब आपका मोबाइल आता है तो उसमें लिखा होता है stand by time, stand by का मीन्स है इसको सपोर्ट करता है वो, है ना, तो सपोर्ट आएगा स्टैंड बाई, यानी कि किसी के पास स्टैंड अगर आप होते हो, स्टैंड बाई का मीन्स है उसके पास खड़े होते हो तो आप उसे सपोर्ट कर रहे हो, और जब सपोर्ट नहीं करते बच्चों आप उसके पास में बिल्कुल खड़े भी नहीं होते। अब देखो to give vent to, to give vent to, इसका मीन्स क्या बनेगा? Cause trouble, circulate, loss courage या बच्चों एक्सप्रेस, क्या मीन्स बनेगा इसका? तो बच्चों टू गिव वेंट टू का मीन्स होता है एक्सप्रेस करना, अपने आप को एक्सप्रेस करना। डी आंसर बनेगा यहाँ पे, टू गिव वेंट टू का मीन्स है एक्सप्रेस। अब बच्चों देखो पार्ट एंड पार्शल, जब कभी आप देखेंगे पार्ट एंड पार्शल तो इसका मीन्स क्या बनेगा? पार्ट एंड पार्शल, तो इसका मीन्स बनेगा बच्चों एसेंशियल एलिमेंट। जब भी कभी पार्ट एंड पार्शल की बात बने इसका मीन्स है एसेंशियल एलिमेंट। Correct everyone. अगले पे आते हैं बच्चों, to get wind, to get wind मतलब हवा लगना, कहते हैं ना अरे मुझे तो हवा तक नहीं लगी, तो इसका मीन्स क्या होता है? हवा लग गई। अब कहते हैं कि अरे मुझे तो, मुझे भी हवा लगी है, अच्छा तुम्हें भी लगी है, मुझे भी हवा लगी है। तो बताओ to forget, to tell, to come to know या फिर टू फ्लाई, क्या बनेगा बच्चों हमारा?
15 का टू टेल, बी, बी बनेगा ना, कम टू नो, यानी कि जानकारी लगना, जानकारी हासिल होना। तो टू गेट विंड का मीन्स है हवा लगना, हवा लगने का मीन्स है थोड़ी सी हवा मुझे लग चुकी है उस बात की, इसका मीन्स है कम टू नो, उसको जान गए हैं। अंडर द थंब ऑफ, बच्चों बताओ अंडर द थंब ऑफ का मीन्स क्या बनेगा आपका? Beyond the control, under the nose, active या फिर अंडर कंट्रोल ऑफ। तो अंडर द थंब, अंगूठे के नीचे कहते हैं ना, ये मेरे अंगूठे के नीचे मेरी उंगली पे नाचता है, इसका मीन्स है अंडर कंट्रोल ऑफ, है ना, अंडर कंट्रोल ऑफ। तो डी आंसर बनेगा, बिल्कुल ठीक है। हैंड एंड ग्लोव, बताओ बच्चों हैंड एंड ग्लोव का मीन्स क्या बनेगा? आप देखो हैंड और ग्लोव कैसे होते हैं आपके, मतलब हैंड में ही आप अपने क्या पहनते हैं, ग्लोव पहनते हैं, यानी कि बिल्कुल पास वाला रिश्ता होता है, बहुत नजदीकी का। तो क्या कहेंगे, डिफिकल्ट, एनिमी, रूड या फिर इंटीमेट। भाई हैंड ग्लोव, अ, ग्लोव जो होते हैं हैंड में ही तो पहने जाते हैं। बिल्कुल बच्चों वेरी इंटीमेट, बिल्कुल पास के। एट अ लॉस का मीन्स क्या बनेगा बताइए बच्चों? एट अ लॉस का मीन्स है डिफीट होना, है ना जी बच्चों, डी बनेगा, बहुत अच्छे। इन ब्लैक एंड व्हाइट, इसको तो बता दोगे फटाक से। ब्लैक देखो ये ब्लैक लिखा हुआ है, पीछे व्हाइट है, इसका मीन्स क्या हो गया? इन राइटिंग, बिल्कुल सही बच्चों। एट द इलेवेंथ आवर, बिल्कुल लास्ट में जाके, जैसे हम अपना फॉर्म भरते हैं और 30 लास्ट डेट है तो 29 को अपने घर से निकलते हैं ना, 1 से लेके 28 तक अपने घर पे रहते हैं कि अभी बहुत समय है भर देंगे। तो 29वीं तारीख में जाना क्या होगा, एट द इलेवेंथ आवर, यानी कि एट द, हाँ जी बिल्कुल ठीक है बच्चों, ए जाएगा एट अ लास्ट स्टेज। इसका मीन्स हम कहां पे पहुंच रहे हैं, लास्ट स्टेज पे बच्चों। तो 20 का 1 बनेगा, बिल्कुल ठीक है राखी। अगले पे आते हैं बच्चों। अब देखो आपको फिलअप करने हैं यहाँ पे। The education minister emphasised the need to discover and, तो बताओ क्या मतलब नीड टू डिस्कवर, पहले डिस्कवर करना है और बच्चों फिर डेवलप करना है। ईच स्टूडेंट्स कौन सी इंट्रिंसिक टैलेंट, तो डेवलप करना है इंट्रिंसिक टैलेंट्स को, मतलब वे टैलेंट्स जो इंट्रिंसिक है, आंतरिक हैं, छुपी हुई हैं, उनको बाहर निकालना है। बाकी अगर हम यहाँ पे फ्लोरिश लगाएंगे तो वो गड़बड़ हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22 पे आते हैं बच्चों। <clears throat> All right everyone, the mill workers were not, तो बच्चों mill work with their low wages, तो लो वेजेस अगर उनकी है, कम, अ, उनकी तनख्वाह है, तो क्या were not good, satisfied, joyful या प्लीज्ड? तो बच्चों कम है तो सेटिस्फाइड की बात आएगी, वे सेटिस्फाइड नहीं थे। Were not satisfied with their low wages and non payment of wages for last 3 months added fuel to flames, मतलब उसने आग में घी का काम किया, तो यहाँ पे एडेड बनेगा आपका। डन बच्चों, तो आंसर क्या बन जाएगा हमारा 22 का बी, बिल्कुल सही है। <clears throat> ही इज यूजुअली, यहाँ पे देखेंगे बच्चे, he is usually strict, tense, happy या काम, but today he appears rather than rather disturb. तो देखो काम की बात करेंगे, सी ए एल एम, कि वो यूजुअली काम रहता है, शांत रहता है, लेकिन आज तो वो कैसा दिख रहा था, डिस्टर्ब दिख रहा था, काम और डिस्टर्ब। 24 को देखेंगे, the changes made in the system were so, changes made in the system were so, तो सो बच्चों क्या बनेगा, बिग, जेन्युइन, ऑब्वियस या certain, that they didn't require any. तो बच्चों आंसर बनेगा आपका सी, बिल्कुल सही है, है ना, कि इतना ऑब्वियस था, इतना ऑब्वियस था कि उसमें कोई भी मॉडिफिकेशन हमें नहीं चाहिए थे। 24 का सी बन जाएगा। 25 को देखो बच्चों, he was, he was complained of playing, accused of playing, innocent of playing या गिल्टी ऑफ प्लेइंग। तो बच्चों अगर आप इसको पढ़ेंगे, देखो गिल्टी मैं यहाँ पे लगा के देखता हूँ, गिल्टी ऑफ प्लेइंग, देखो यहाँ पे लिखा लूज, आपको पता है फ्रेज होती है फास्ट एंड लूज, यानी कि डिसऑनेस्ट वेज ऑफ अर्निंग, तो यहाँ पे फास्ट एंड लूज, तो आंसर क्या बन जाएगा आपका, डी बन जाएगा। करेक्ट एवरीवन। 26 पे आते हैं बच्चों, देखते हैं, he granted the request because he was, तो बाउंड, डेस्टाइंड, रिलेक्टेंट या तो रिलेक्टेंट को लगा के देखते हैं यहाँ पे, एक बार चेक करते हैं बच्चों। रिलेक्टेंट, रिलेक्टेंट का मीन्स होता है अनिच्छुक, तो he granted the request because he was reluctant to dis-, disappoint his friend, है ना, वो अनिच्छुक था अपने दोस्त को डिसअपॉइंट करने के लिए, तो आंसर आपका क्या बन जाएगा यहाँ पे, सी बन जाएगा। राइट बच्चों, बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर 27 को देखते हैं, I would like, I would like to your attention to the second paragraph. तो देखो इनवाइट, विदड्रॉ, रिएक्ट या ड्रॉ, तो बच्चों ऐसा लग रहा है जैसे ड्रॉ हो, क्योंकि अटेंशन को आप ड्रॉ करते हैं। I like to draw your attention to the second paragraph of my letter pertaining to, का मीन्स संबंधित, किससे संबंधित, terms of the sale of the machinery, तो आंसर आपका डी बनेगा। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 28, अ of chilly cold weather is expected in the next few months. और ये हम देखें तो प्रेजेंट पर्सपेक्टिव के बारे में भी सही है। तो बच्चों जब चिली कोल्ड वेदर की बात है तो उसका फेज होता है हमेशा, अ फेज ऑफ, एम आई राइट और नॉट? <clears throat> जी अंजू बिल्कुल ठीक है। तो आंसर बच्चों आपका क्या बनेगा, ए बनेगा। नंबर 29 पे देखते हैं, शी इज सो, तो बताओ credible that she always believes my fairy tales, वो मेरी झूठी बातों को भी सच मान लेती है। इसका मतलब बच्चों क्रेडिबल, वोसिफेरस, क्रेडुलस या इनोसेंट। क्रेडुलस बनेगा, इतना सीधा जैसे गाय होती है, गाय से भी ज्यादा सीधा क्रेडुलस कहलाता है बच्चों। तो वो इतनी क्रेडुलस है कि मेरी हर बात को मान लेती है। तो 30 को देखेंगे, she had an of the ear, तो बच्चों क्या बनाएँगे, she had an infection, ulceration, injury या फिर इन्फेक्शन। यहाँ पे बच्चों ऑफ आया तो बीमारी का नाम होगा, तो बीमारी क्या होगी, अल्सरेशन। तो she had an ulceration of the ear. तो आंसर हमारा क्या बनेगा बच्चों, यहाँ पे बी बनेगा। अब देखो सब बच्चे देखेंगे, पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और कल के लिए जो बच्चों वर्ड है आपका वो है यर्न। कौन सा वर्ड देखेंगे हम यहाँ पे कल के लिए, we do हैव दिस वर्ड यर्न, करेक्ट बच्चों। तो यर्न वर्ड को आप देख के आएँगे। अब मैं सभी बच्चों से, अच्छा काऊ भी बहुत तेज है, ये हो सकता है नीलम, हाँ, लेकिन कहा जाता है कि गाय सीधी होती है, गाय जैसा सीधा या सीधी, ऐसा बोला जाता है। बच्चों मैं एक सजेशन आपसे लेना चाह रहा हूं कि vocabulary हमने बहुत सारी कर ली है, lots of vocabulary we have done. आज हमारा 52 सेशन था बच्चों, है ना। तो मैं इसमें इनोवेशन चाह रहा हूं, कुछ नया करना चाह रहा हूं। तो क्या हम इसमें अगर हिंदू vocabulary को दे, अ, इंक्लूड कर लें, हिंदू, अगर हम द हिंदू से vocabulary इंक्लूड कर लें करंट बेसिस पे और उनको लेके चलें, उन्हीं के बेस पे आपको वर्क कराएँ तो कैसा रहेगा? मुझे इस सजेशन को बताइए आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ इसके बारे में कि how it would look like, कि थोड़ा सा अब, अ, इनोवेशन इसमें हो जाना चाहिए जो बेहतर रहे आपके लिए भी और क्लास के लिए भी। बेहतर रहेगा ना नीलम? ओके ओके, ठीक है ठीक है ठीक है रीना, चलो बच्चों ठीक है ठीक है। तो हम ऐसी ही कोशिश करेंगे कि जिससे आपको थोड़ा सा हिंदू से vocabulary कराएँ और उसको और थोड़ा सा वाइब्रेंट करें। डन बच्चों, मतलब एक ऐसे बेस पे पढ़ेंगे जो बिल्कुल डेली के हिसाब से होगा और उसमें चीजों को आपको बताया जाएगा। तो ठीक है बच्चों, आज की क्लास को ओवर करते हैं यहीं पे। Thank you so much for being with me, have a great time.